नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. स्वागत है आपका उत्तराखंड के खास बुलेटिन में। रुक करेंगे उत्तराखंड की तमाम खबरों की तरफ। उत्तराखंड के कई इलाकों में आज हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है और मौसम केंद्र की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, चमोली, बागेश्वर और पिथौरागढ़ जिलों में कुछ स्थानों पर हल्की बारिश हो सकती है और वहीं ऊंचाई वाले स्थानों पर बर्फ भी गिर सकती है और राजधानी देहरादून और आसपास के इलाकों में बादल छाए रहने का भी अनुमान गया और राजधानी देहरादून में रात को ओस बढ़ने से ठंडक में इजाफा हो रहा है और ज्यादातर इलाकों में रात को अच्छी खासी ओस भी गिर रही और ओस से सुबह के समय भी अच्छी खासी ठंड हो रही है। और मौसम विशेषज्ञों के अनुसार अगले कुछ दिनों में मैदानी क्षेत्रों में ओस और पहाड़ी क्षेत्रों में पाला बढ़ जाएगा। और मौसम विभाग की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार अगले पांच दिनों में ज्यादातर मैदानी क्षेत्रों में कोहरा बढ़ सकता है और विशेषकर उधम सिंह नगर और हरिद्वार के मैदानी इलाकों में कोहरे में बढ़ोतरी हो सकती है और इससे सुबह और शाम के समय ठंड में इजाफा हो सकता है और ठंड बढ़ने के साथ ही लोगों के गर्म कपड़े बाहर निकल आए हैं और विशेषकर सुबह और शाम को घर से बाहर निकलने वाले लोग गर्म कपड़े में दिख रहे हैं और दिन के समय अभी मौसम सामान्य है, लेकिन अगले कुछ दिनों में दिन में भी ठंड में इजाफा हो सकता है। और वहीं आजादी के 75 साल पूरे होने पर अमृत महोत्सव मनाने के लिए आगामी शीतकालीन सत्र एक दिन बढ़ सकता है। और गुरुवार को विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद अग्रवाल ने सत्र के सफल संचालन के लिए संसदीय कार्य मंत्री बशिंदर भगत और नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह के साथ चर्चा की है। और अग्रवाल ने कहा कि राज्य के विकास के लिए सत्र को सफलतापूर्वक संचालित करना अति आवश्यक है और आजादी के 75 साल पूरे होने पर पूरे देश में अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है और शीतकालीन सत्र के दौरान एक दिन अमृत महोत्सव के रूप में मनाए जाने के लिए संसदीय कार्य मंत्री और नेता प्रतिपक्ष से चर्चा हुई है। और वहीं आपको बता दें कि विधानसभा अध्यक्ष अग्रवाल गैरसैंण में 7 और 8 दिसंबर को शीतकालीन सत्र आहूत करने की घोषणा कर चुके हैं, लेकिन दिसंबर महीने में प्रधानमंत्री मोदी के उत्तराखंड के दौरे को लेकर सत्र की तारीख आगे बढ़ाने की संभावना जताई गई है। और वहीं कोरोना संक्रमण के मद्देनजर अब तक मात्र 4 घंटे संचालित हो रहे स्कूल आज शुक्रवार से पहले की तरह पूरे समय के लिए खुले हैं और इस संबंध में गुरुवार को उत्तराखंड शासन की ओर से आदेश जारी कर दिया गया था और यह आदेश सरकारी और गैर सरकारी सभी शिक्षण संस्थाओं पर लागू होगा। और सचिव शिक्षा बीवीआरसी की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि कोविड 19 के दृष्टिगत राज्य में अब तक समस्त बोर्ड की ओर से संचालित बोर्डिंग और डे बोर्डिंग शिक्षण संस्थानों में छह से बारहवीं तक की कक्षाएँ चार घंटे की संचालित की जा रही थी और जिन्हें अब पूर्व की भांति पूरे समय खोलने के आदेश जारी किए गए और नए आदेशों के तहत अब छह से बारहवीं तक की कक्षाएँ प्रदेश भर में पूरे समय संचालित होंगी और इसमें शासकीय, अशासकीय सहायता प्राप्त निजी शिक्षण संस्थाएँ सभी शामिल है और इसके अलावा केंद्र की ओर से जारी कोविड गाइडलाइन लागू रहेगी। और देहरादून में Indira Gandhi national forest academy में मिड टर्म प्रशिक्षण के लिए बुलाए गए यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र समेत कई राज्यों के 11 वरिष्ठ अधिकारी कोरोना संक्रमित मिले। और वहीं आईएफएस अधिकारियों के कोरोना संक्रमित मिलने के बाद उन्हें एकेडमी में ही क्वारंटीन कर दिया गया। और वहीं उत्तराखंड में बीते 24 घंटे में आठ नए कोरोना संक्रमित मिले और वहीं एक भी मरीज की मौत नहीं हुई है और 31 मरीजों को ठीक होने के बाद घर भेजा गया और सक्रिय मरीजों की संख्या घटकर एक सौ सत्तावन हो गई, जबकि बुधवार को राज्य में 180 सक्रिय मरीज थे। और स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार गुरुवार को 6,928 सैंपलों की जाँच रिपोर्ट नेगेटिव आई है और नौ जिलों बागेश्वर, चमोली, चंपावत, नैनीताल, पौड़ी, पिथौरागढ़, रुद्रप्रयाग, टिहरी और उत्तरकाशी में एक भी संक्रमित मरीज नहीं मिला। वहीं देहरादून में पांच, अल्मोड़ा और हरिद्वार और उधम सिंह नगर में एक एक संक्रमित मरीज मिले हैं और राज्य में अब तक कोरोना के कुल संक्रमितों की संख्या तीन लाख चौवालीस हजार एक सौ छप्पन हो गई और इनमें से तीन लाख तीस हजार चार सौ बत्तीस लोग ठीक भी हुए और राज्य में कोरोना के चलते अब तक कुल सात हजार चार सौ सात लोगों की जान जा चुकी है। और वहीं रिकवरी की बात करें तो राज्य की रिकवरी दर छियानवे प्रतिशत और संक्रमण दर शून्य दशमलव बारह प्रतिशत दर्ज की गई है और लंबे समय बाद देहरादून में फिर दो क्षेत्र माइक्रो कंटेनमेंट जोन घोषित किए गए। और इसके अलावा जिलाधिकारी डॉक्टर आर राजेश कुमार ने बताया कि जिले में Indira Gandhi national academy old hostel FRI और जी टू बी उन्नीस तिब्बतन कॉलोनी सहस्त्रधारा रोड कुल्हार में कोरोना संक्रमित मिलने पर कंटेनमेंट जोन घोषित किया गया है। उत्तराखंड वन विभाग में आईएएफएस अफसरों में बड़ा फेरबदल किया गया और इसी क्रम में प्रमुख वन संरक्षक राजीव भर्तरी को पद मुक्त कर दिया गया और उनकी जगह विनोद कुमार नए पीसीसीएफ होंगे और राजीव भर्तरी को जैव विविधता बोर्ड के अध्यक्ष बनाया गया और साथ ही मुख्य वन संरक्षक पराग मधुकर धकाते को मुख्य वन जीव प्रतिपालक की ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। और इसके साथ ही उनतीस नए वन अधिकारियों के तबादले भी किए गए। और वहीं बताया जा रहा है कि कॉर्बेट पार्क में अवैध कटान और नियम विरुद्ध निर्माण को लेकर तीन आईएफएस पर भी एक्शन लिया गया, जिसमें मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा संज्ञान लेकर कार्रवाई करते हुए प्रमुख वन संरक्षक राजीव भरतरी, प्रमुख वन संरक्षक वन्यजीव अनूप मलिक और मुख्य वन जीव प्रतिपालक जेएस सुहाग तत्काल प्रभाव से पदों से हटाए गए। उत्तराखंड के काशीपुर में दोस्त की पत्नी को भड़काने और नशेड़ी कहकर क्षेत्र में बदनाम करने की रंजिश में दो दोस्तों ने अपने ही दोस्त विशाल की बेरहमी से हत्या कर दी और गुरुवार को विशाल हत्याकांड का पुलिस ने खुलासा कर दिया और पुलिस ने दोनों को गिरफ़्तार कर घटना में प्रयुक्त पाटल और मृतक का मोबाइल बरामद कर लिया है और पोस्टमार्टम के बाद मृतक का शव परिजनों को सौंप दिया गया, जबकि उसका सिर और एक हाथ अभी भी नहीं मिला है। और गुरुवार को आईटीआई थाने में एसपी प्रमोद कुमार ने बताया कि 19 नवंबर को आईटीआई थाना क्षेत्र के गाँव धीमरखेड़ा निवासी राजकुमार ने पैगा चौकी में तहरीर दी थी और कहा था कि उनका बेटा 21 साल का, जो विशाल 18 तारीख को लापता हो गया और उन्होंने अनहोनी की आशंका भी जताई थी। और एसपी ने विशाल की बरामदगी के साथ आईटीआई थाना पुलिस के साथ एसओजी को भी लगाया और कई सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाली गई और उसके मोबाइल की सीडीआर निकाली गई। और इस बीच पुलिस को पता चला कि लापता होने से पहले विशाल को खोखरताल धीमरखेड़ा निवासी संदीप सिंह और दीक्षा नगर धीमरखेड़ा निवासी सचिन उर्फ़ नन्नू के साथ देखा गया था। और शक के आधार पर पुलिस ने संदीप और सचिन से सख्ती से पूछताछ की तो दोनों टूट गए और उन्होंने इस वारदात का खुलासा कर दिया और बताया कि उन दोनों ने ही 18 नवंबर को विशाल को धीमार खेड़ा बुलाया था और इसके बाद वो उसे राजपुरा डैम ले गए और वहाँ हाथ और सिर काट कर उसकी हत्या कर दी गई और शव घटनास्थल से डेढ़ किलोमीटर दूर दलदल में दबा दिया गया और आरोपियों की निशानदेही पर बुधवार को पुलिस ने विशाल का धड़ बरामद कर लिया है। तीन लाख कर्मचारियों और पेंशनरों को उत्तराखंड और देश के बड़े अस्पतालों में आसानी से कैशलेस इलाज की सुविधा मिलेगी और सरकार ने कर्मचारियों और पेंशनरों के इलाज को अटल आयुष्मान योजना से अलग कर दिया और अब उन्हें राज्य सरकार स्वास्थ्य योजना के माध्यम से कैशलेस इलाज मिलेगा, लेकिन गोल्डन कार्ड और इलाज की सुविधा लेने के लिए आईटी सिस्टम पूर्व की तरह रहेगा और प्रदेश के कर्मचारियों और पेंशनरों की अटल आयुष्मान योजना से बाहर कैशलेस इलाज की व्यवस्था करने की मांग सरकार ने पूरी कर दी। और गुरुवार को सचिव स्वास्थ्य अमित सिंह नेगी ने इस संबंध में शासनादेश जारी कर दिया है, जिसमें कर्मचारियों, पेंशनरों और उनके आश्रितों का कैशलेस सुविधा को अटल आयुष्मान योजना से अलग कर दिया गया और कर्मचारियों को राज्य सरकार स्वास्थ्य योजना के तहत इलाज की सुविधा मिलेगी और साथ ही केंद्र सरकार स्वास्थ्य योजना की दरों पर कैशलेस इलाज किया जाएगा और योजना का संचालन राज्य स्वास्थ्य प्राधिकरण के माध्यम से किया जाएगा, लेकिन गोल्डन कार्ड और आईटी सिस्टम की व्यवस्था पहले की तरह लागू रहेंगी और योजना में कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए असीमित वेग पर कैशलेस इलाज की सुविधा है। और अब सरकार की ओर से सीजीएचएस दरें लागू करने से बड़े अस्पतालों का पंजीकरण किया जाएगा और साथ ही राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के माध्यम से सूचीबद्ध 2700 से अधिक अस्पतालों में इलाज कराने की सुविधा रहेगी। उत्तराखंड के नौ जिलों में रसोई गैस पाइपलाइन के जरिए पहाड़ चढ़ेगी और आने वाले समय में इन जिलों के लोगों के कंधे पर रखकर गैस सिलेंडर लाने ले जाने से मुक्ति मिल जाएगी। और इसके लिए PNGRB petroleum and natural gas regulatory board ने इन जिलों में गैस पाइपलाइन बिछाने का निर्णय ले लिया है। और वहीं आपको बता दें कि बुधवार को विकासनगर चकराता रोड स्थित एक होटल में ग्यारहवीं city gas distribution bidding round road show आयोजित किया गया था और इसमें पीएनजीआरबी ने उत्तराखंड और भारत में सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर में अवसरों, उत्तराखंड और भारत के गैस बुनियादी ढांचे के साथ साथ प्रमुख नीतियों पर प्रकाश डाला। और पीएजीआरबी के सदस्य गजेंद्र सिंह ने कहा कि उत्तराखंड के नौ जिलों पौड़ी, गढ़वाल, उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, टिहरी, गढ़वाल और पिथौरागढ़, चंपावत, अल्मोड़ा और चमोली और बागेश्वर में सिटी गैस वितरण योजना के तहत गैस पाइपलाइन बिछाए जाने का निर्णय लिया गया और इस योजना से इन जिलों के कुल अड़तीस लाख पचानवे हजार छह सौ उनहत्तर आबादी को लाभ मिलेगा। और बताया कि इस योजना के बाद उत्तराखंड के 100 प्रतिशत क्षेत्र और 100 प्रतिशत आबादी को सिटी गैस वितरण नेटवर्क के तहत कवर किया जाएगा। और वहीं गजेंद्र सिंह ने बताया कि गैस पाइपलाइन बिछाने का काम प्राथमिकता के आधार पर किया जाएगा, जिस जिले में सबसे ज्यादा आबादी है पहले उसे कवर किया जाएगा। और उन्होंने बताया कि चरणबद्ध तरीके से सभी जिलों में गैस पाइपलाइन बिछाई जाएगी।